क्या हाल है दोस्तों, welcome to C programming tutorials by LearningLad Education. और इस वीडियो में हम लोग relational और logical operators के बारे में जानेंगे। C Programming में हमें सिक्स तरह के relational operators अवेलेबल है। वो है less than, greater than, less than equal to, greater than equal to, equal to और नॉट इक्वल टू। और हम लोग ज़्यादातर तीन तरह के Logical operators को यूज़ करते हैं। वो है एंड, उसके बाद और, और उसके बाद नॉट। मैं आप लोगों को इस सब operators के बारे में इस वीडियो में बताऊंगा। ये जो relational operators है वो दो वैल्यू के बीच के रिलेशनशिप को रेफ़र करता है। फॉर एग्जांपल, एक का वैल्यू दूसरे से ज़्यादा हो सकता है, कम हो सकता है, और कभी-कभी इक्वल हो सकता है और नॉट इक्वल टू भी हो सकता है। और इस Logical operators को यूज़ करके हम लोग रिलेशनशिप को कनेक्ट कर सकते हैं। तो अभी आप लोगों को कुछ समझ में नहीं आ रहा तो ठीक है, आ, जब आप लोग इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको पूरा समझ में आएगा। तो यहाँ पे पहले हम लोग इस relational operators के बारे में जानेंगे। और यहाँ पे C Programming में जब एक वैल्यू ज़ीरो है हम लोग उसे false मानते हैं, और, और एक वैल्यू ज़ीरो नहीं है तो उसे हम ट्रू मानते हैं। जब भी एक एक्सप्रेशन में हम लोग इस relational और logical operators को यूज़ करेंगे तभी ये operators ट्रू के लिए एक को रिटर्न करता है और false के लिए ज़ीरो को रिटर्न करता है। तो अभी यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए मैं अभी दो वेरिएबल्स को क्रिएट करूँगा। हमारा वेरिएबल्स इंटीजर टाइप के होंगे और पहला होगा num1 और उसके बाद हम लोग num2 को क्रिएट करेंगे। और उसके बाद और एक वेरिएबल्स को भी क्रिएट करेंगे जो रिटर्न रिजल्ट को स्टोर करेगा। तो यहाँ पे हम लोग इस num1 को एक वैल्यू से इनिशियलाइज करेंगे 10 से, और num2 को 20 से इनिशियलाइज करेंगे। मैंने बताया था कि ये relational operators जो है ये दो वैल्यूज़ के बीच के रिलेशनशिप्स को रेफर करता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारा num1 और num2 में जो वैल्यू है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं num1 का वैल्यू num2 की वैल्यू से कम है। अगर आप लोग अपने प्रोग्राम पे ये चेक करना चाहते हैं कि वेदर ये num1 के वैल्यू num2 के वैल्यू से कम है तो आप लोग इस लेस देन relational operators को यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए आप लोगों को लिखना पड़ेगा num1, उसके बाद लेस देन relational operator, उसके बाद num2। ये एक्सप्रेशन जो है ये ट्रू को रिटर्न करेगा और 1 को रिटर्न करेगा इफ़ ये num1 के वैल्यू, जो भी वैल्यू इस num1 पे, num1 वेरिएबल पे है वो इस num2 वेरिएबल के वैल्यू से कम है। तो यहाँ पे num1 पे 10 है और num2 पे 20 है, इसलिए ये ट्रू को रिटर्न करेगा क्योंकि num1 is less than num2।
और वो जो ट्रू वैल्यू है वो एक है, उसे हम लोग इस रिजल्ट पे स्टोर करेंगे। इसलिए मैं लिखूँगा result equal to num one less than num two. और अभी मैं एक प्रिंट एफ फंक्शन को यूज़ करके उसे प्रिंट करूँगा और यहाँ पे मैं लिखूँगा percentage d less than percentage d is percentage d. और यहाँ पे हम लोग पहले num1 को रेफ़र करेंगे, उसके बाद num2 को रेफ़र करेंगे और उसके बाद हम लोग रिजल्ट को रेफ़र करेंगे। तो अभी मैं इसे सेव करके बिल्ड एंड रन करूँगा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 10 लेस देन 20 इज़ 1, क्योंकि 10 इज़ लेस देन 20, इसकी वजह से इस एक्सप्रेशन ने num1 less than num2 expression ने ट्रू को रिटर्न किया और एक को रिटर्न किया। तो इस एक्सप्रेशन की रिजल्ट से हम लोग ये समझ सकते हैं कि जो भी वैल्यू इस num1 पे है वो num2 की वैल्यू से कम है। इसी तरह आप लोग ये चेक करना चाहते हैं कि वेदर ये num1 के वैल्यू num2 के वैल्यू से ज़्यादा है, तभी आप लोग ग्रेटर देन relational operators को यूज़ कर सकते हैं। अभी मैं यहाँ पे ग्रेटर देन सिंबल पे चेंज करूँगा और इसे बिल्ड एंड रन करूँगा। तो आप लोग देख सकते हैं 10 ग्रेटर देन 20 इज़ 0, क्योंकि num1 के वैल्यू जो 10 है वो num2 की वैल्यू जो 20 है उससे ज़्यादा नहीं है, इसलिए इस एक्सप्रेशन ने false और 0 को रिटर्न किया है। तो इस रिजल्ट की वैल्यू से हमें ये पता चलता है कि num1 के वैल्यू num2 के वैल्यू से कम है। इसी तरह हम लोग लेस देन इक्वल टू और greater than equal to equal to को भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ग्रेटर देन इक्वल टू को यूज़ करूँगा, यहाँ पे भी चेंज करूँगा। ये एक्सप्रेशन अभी ट्रू रिटर्न करेगा और वन रिटर्न करेगा जब num1 के वैल्यू num2 की वैल्यू से ग्रेटर देन और इक्वल है। यहाँ पे अभी 10 है और 20 है, 10 ग्रेटर देन और इक्वल टू 20 नहीं है, इसलिए यहाँ पे 0 आएगा। मैं इसे सेव करके बिल्ड एंड रन करूँगा तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 0 आया है। पर अगर हमारा num2 वेरिएबल भी 10 को भी कंटेन कर रहा है तो यहाँ पे एक आएगा, क्योंकि 10 इज़ ग्रेटर देन और इक्वल टू 10, इसलिए ट्रू रिटर्न किया है और 1 को रिटर्न किया है। इसी तरह आप लोग लेस देन और इक्वल टू को भी यूज़ कर सकते हैं। और एक बात यह है कि यहाँ पे आप लोग इस num1 और num2 के अलावा डायरेक्ट वैल्यूज़ को भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं 10 और 10 को भी राइट कर सकता हूँ, जो भी वैल्यूज़ है उसे भी हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं टर्न करूँगा और यहाँ पे भी टर्न करना पड़ेगा और अभी मैं इसे बिल्ड एंड रन करूँगा तो, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 10 is greater than और इक्वल टू 10 इज़ 1। तो अभी मैं इसे क्लोज़ करूँगा अभी मैं आप लोगों को इस इक्वल टू और not equal to relational operators के बारे में बताऊंगा। ये इक्वल टू ट्रू रिटर्न करेंगे जब दो वैल्यूज़ इक्वल है। यहाँ पे अगर आप लोगों को कंफ्यूज हो रहा है it's result equal to num one equal to num two, यहाँ पे double equal to symbol use करना पड़ता है relational operator के लिए। तो यहाँ पे मैं ब्रैकेट डालूँगा ताकि हमारा कंफ्यूजन थोड़ा कम हो सके। तो अभी यहाँ पे इक्वल टू लिखूँगा मैं और इसे बिल्ड एंड रन करूँगा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ten equal to ten is one, क्योंकि दस दस के बराबर है। और अगर यहाँ पे हमारा num two variable twenty contain करता तो ये false रिटर्न करता और ज़ीरो को रिटर्न करता है। तो ऐसे ही हम लोग नॉट इक्वल टू को भी यूज़ कर सकते हैं। ये नॉट इक्वल टू जो है ट्रू रिटर्न करता है जब दो वैल्यूज़ इक्वल नहीं है। अगर वो इक्वल है तो false रिटर्न करता है। यहाँ पे मैं बिल्ड एंड रन करूँगा तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और मैं यहाँ पे नॉट इक्वल टू को चेंज करूँगा और बिल्ड एंड रन करूँगा तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ten not equal to twenty is true, क्योंकि दस ट्वेंटी के इक्वल नहीं है। और अगर यहाँ पे दो दो वेरिएबल्स इक्वल वैल्यू कंटेन करेंगे दस और दस, तो ये false रिटर्न करेगा। You know दस not equal to ten is zero, क्योंकि दस दस के इक्वल है, नॉट इक्वल नहीं है। तो इस तरह हम लोग relational operators को हमारे प्रोग्राम पे यूज़ कर सकते हैं। इसे, इस relational operators को हम लोग कंपैरिजन operators भी कहते हैं। और इसे हम ज़्यादातर जब भी हमें अपने प्रोग्राम पे कुछ कंडीशन चेक करना है तो यूज़ कर सकते हैं। अभी मैं आप लोगों को Logical operators के बारे में बताऊंगा। इस Logical operators को यूज़ करके हम लोग इस रिलेशंस को कंबाइन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप लोग ये चेक करना चाहते हैं कि क्या हमारा num1 वेरिएबल ज़ीरो से ज़्यादा कंटेन कर रहा है और हंड्रेड से कम कंटेन कर रहा है, तो आप लोगों को दो एक्सप्रेशन लिखना पड़ेगा और इस Logical operators को यूज़ करके हम लोग उसे कंबाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग चेक करना चाहते हैं क्या ये num1 के वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो है और ये num1 के वैल्यू लेस देन हंड्रेड है। तो यहाँ पे हम लोगों ने दो एक्सप्रेशन लिखे हैं और ये दोनों एक्सप्रेशन relational operators को यूज़ करते हैं। अभी इस दोनों एक्सप्रेशन को कंबाइन करने के लिए हम Logical operators को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग ये देखना चाहते हैं कि क्या ये नम वन के वैल्यू ज़ीरो से ज़्यादा है एंड नम वन के वैल्यू हंड्रेड से कम है। हम लोग दोनों एक्सप्रेशन को चेक करना चाहते हैं तो एंड यूज़ करूँगा मैं यहाँ पे। मैं इस कंफ्यूजन को कम करने के लिए ब्रैकेट्स डालूँगा यहाँ पे और यहाँ पे भी। अभी यहाँ पे क्या होता है कि पहले ये चेक किया जाता है कि क्या नम वन के वैल्यू ज़ीरो से ज़्यादा है। यहाँ पे टेन है, ज़ीरो से ज़्यादा है, इसलिए ये ट्रू रिटर्न करेगा, मतलब वन रिटर्न करेगा। उसके बाद इसे चेक किया जाता है क्या नम वन के वैल्यू हंड्रेड से कम है, ये भी ट्रू है तो ये एक रिटर्न करता है। तो हमारा पहला वाला एक रिटर्न किया और दूसरा वाला एक रिटर्न किया, तो ये एंड ऑपरेशन ट्रू रिटर्न करता है और ये पूरा एक्सप्रेशन ट्रू रिटर्न करता है जब इस एंड operators के दोनों साइड्स ट्रू रिटर्न करते हैं। तो यहाँ पे वन और वन है एंड operators के दोनों साइड, इसलिए हमारा रिजल्ट ट्रू आएगा। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, पहले हम लोग इसे, इस रिजल्ट को रिजल्ट वेरिएबल पे स्टोर करेंगे और उसके बाद प्रिंट एफ यूज़ करके प्रिंट करूँगा मैं, प्रिंट एफ, और यहाँ पे मैं सिर्फ रिजल्ट के वैल्यू को प्रिंट करूँगा और इसका नाम भी रिजल्ट। तो अभी मैं इसे बिल्ड एंड रन करूँगा तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं वन आया है। ये क्योंकि नम वन के वैल्यू ज़ीरो से ज़्यादा है एंड नम वन के वैल्यू हंड्रेड से कम है। अगर यहाँ पे मेरा नम वन के वेरिएबल टू हंड्रेड को कंटेन कर रहा है तो क्या होता है कि यहाँ पे अभी ये num one greater than zero true है, तो ये एक को रिटर्न करेगा, num one is greater than zero, two hundred is greater than zero. उसके बाद यहाँ पे चेक किया जाता है क्या नम वन के वैल्यू हंड्रेड से कम है। यहाँ पे टू हंड्रेड हंड्रेड से कम नहीं है, इसलिए ये false रिटर्न करता है। अभी इस एंड लॉजिकल operator जो है ये false रिटर्न करता है क्योंकि इस एंड operators के दोनों साइड्स ट्रू नहीं है, एक साइड ट्रू है पर और एक साइड false है, इसलिए एक साइड ट्रू है दूसरे साइड false है, तो हमारा रिजल्ट आएगा false. तो अभी मैं यहाँ पे इसे सेव करूँगा और बिल्ड एंड रन करूँगा तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ज़ीरो आया है हमें। तो अभी मैं आप लोगों को और operators को एक्सप्लेन करूँगा। अगर आप लोग देखना चाहते हैं कि क्या इन नम वन के वैल्यू ज़ीरो से ज़्यादा है और ये नम वन के वैल्यू हंड्रेड से कम है। क्या यहाँ पे किसी एक एक्सप्रेशन ट्रू है तो आप लोग और operator को यूज़ कर सकते हैं। ये और operator ट्रू रिटर्न करता है जब ये किसी एक साइड, लेफ्ट साइड और राइट साइड ट्रू है। अगर दोनों ट्रू है तो ऑब्वियसली ट्रू रिटर्न करेगा, अगर किसी एक साइड ट्रू है तब भी ट्रू रिटर्न करेगा। तो यहाँ पे नम वन ज़ीरो से ज़्यादा है, टू हंड्रेड ज़ीरो से ज़्यादा है, ये ट्रू रिटर्न करेगा ये एक्सप्रेशन। और यहाँ पे num one less than hundred, two hundred less than hundred नहीं है, ये false रिटर्न करेगा। पर यहाँ पे और operator है, इसकी वजह से ये ट्रू रिटर्न करेगा क्योंकि एक साइड इसका ट्रू है। तो अभी मैं इसे सेव करके बिल्ड एंड रन करूँगा तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ट्रू आया है। तो अभी मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसे माइनस हंड्रेड करूँगा और इस नम वन को माइनस फिफ्टी करूँगा। तो अभी क्या होता है कि यहाँ पे पहले नम वन के वैल्यू ज़ीरो से ज़्यादा है, माइनस फिफ्टी ज़ीरो से ज़्यादा नहीं है, तो ये ज़ीरो रिटर्न करेगा। तो यहाँ पे क्या ये नम वन के वैल्यू माइनस हंड्रेड से लेस है, यहाँ पे माइनस फिफ्टी जो है वो माइनस हंड्रेड से कम नहीं है, ये ज़्यादा है, माइनस फिफ्टी माइनस हंड्रेड से ज़्यादा है, इसकी वजह से ये भी ज़ीरो रिटर्न करेगा। तो यहाँ पे दोनों साइड्स ज़ीरो है इस और operator के, तो हमें रिजल्ट आएगा ज़ीरो। अगर किसी भी एक साइड ज़ीरो होता तो हमें एक आता, अगर और अगर दोनों साइड एक होते तो हमें आता एक। यहाँ पे दोनों साइड ज़ीरो है, उसकी वजह से यहाँ पे हम लोगों को ज़ीरो आता है। मैं अभी इसे सेव करूँगा और बिल्ड एंड रन करूँगा तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ज़ीरो आया है। तो अभी मैं आप लोगों को लास्ट एक लॉजिकल operators के बारे में बताना चाहूँगा, वो है नॉट operator. जब भी हम लोग इस नॉट operator को यूज़ करते हैं तभी जो भी वैल्यू है वो रिवर्स हो जाएगा। यहाँ पे मैं इस नम वन पे स्टोर करूँगा ज़ीरो को, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा नॉट नम वन। तो नम वन पे ज़ीरो है, तो यहाँ पे नॉट सिंबल यूज़ किया है हमने, उसकी वजह से जो वैल्यू यहाँ पे है वो एक हो जाएगा। अगर ट्रू है तो false हो जाएगा, false है तो ट्रू हो जाएगा। याद रखिए ज़ीरो है तो false है और किसी भी वैल्यू है तो ट्रू है। तो यहाँ पे हम लोग इसे रिजल्ट पे स्टोर करेंगे मैं अभी इसे प्रिंट करूँगा प्रिंट एफ स्टेटमेंट को यूज़ करके। तो यहाँ पे होगा परसेंटेज डी और उसके बाद आएगा हमारा रिज़ल्ट। तो अभी मैं बिल्ड एंड रन करूँगा तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये वन हो गया है। अगर हमारा यहाँ पे एक होता तो मैं इसे बिल्ड एंड रन करूँगा तो ये आएगा ज़ीरो। अगर यहाँ पे ये नम वन पे दस होता तो भी हमको मिलेगा ज़ीरो, क्योंकि जो भी वैल्यू ज़ीरो है उसका मतलब है false और अदर देन ज़ीरो उसका मतलब है ट्रू। यहाँ पे इस नॉट operator को जब हम यूज़ करेंगे तभी जो भी वैल्यू यहाँ पे है वो ट्रू और false में बदल हो जाएगा। अगर ये ट्रू है तो इस नॉट operator की वजह से false हो जाएगा, अगर यहाँ पे false है तो नॉट operator की वजह से ट्रू हो जाएगा। तो ये था दोस्तों, इस तरह हम लोग लॉजिकल और relational operators को हमारे प्रोग्राम पे यूज़ कर सकते हैं। और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि जब भी मैं नए वीडियोस डालूंगा तो आप लोगों को एक नोटिफिकेशन मिलेगा। और आप लोग मुझे facebook पे लाइक कर सकते हैं facebook dot com slash learning lad Hindi और facebook dot com slash learning lad पे।